वैसे तो ये बात बहुत रेयर ही किसी केस में होती है, लेकिन एक बार मैंने आप लोगों के साथ एक केस शेयर किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि मार्गदर्शक ने अपने स्टूडेंट की लाइफ में उसके जीवन में एक मनुष्य रूप में आकर, चाहे कम वक्त के लिए चाहे ज़्यादा वक्त के लिए, एक रोल प्ले किया ताकि मेरा स्टूडेंट तेज़ी से तरक्की कर सके। अब ये चीज़ तो बहुत कम केसेस में है कि मार्गदर्शक अपने स्टूडेंट की तरक्की के लिए उसी के साथ जन्म ले और कोई रोल प्ले करे। लेकिन अब जो केस मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, और मैं पहले भी ये बात बता चुकी हूँ कि जैसे जैसे एक सोल तरक्की करती जाती है तो उसका जो रिलेशन है अपने मार्गदर्शक के साथ वो चेंज होता जाता है। जैसे जो थोड़े निचले स्तर की आत्माएं हैं उनका जो रोल है अपने मार्गदर्शक के साथ वो एक स्टूडेंट और टीचर की तरह एक रिश्ता है। लेकिन जो थोड़े ऊंचे स्तर तक पहुंच चुकी आत्माएं हैं उनका जो रिश्ता होता है अपने मार्गदर्शक के साथ वो ऐसे होता है जैसे दो एक साथ काम करने वाले सहकर्मियों का रिश्ता एक दूसरे के साथ होता है। क्योंकि ये तो हम जानते ही हैं कि एक्चुअल में जो मार्गदर्शक है वो भी कभी इसी धरती पर वही रोल प्ले कर रहे थे, वही लेसन सीख रहे थे जो आज आप सीख रहे हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि वो ऊंची पायदानों पर पहुंच चुके हैं और जो लेसन आप सीख रहे हैं वो वो ऑलरेडी सीख चुके हैं। तो यहाँ पर जिस चौथे स्तर के करीब पहुंच चुकी आत्मा का वर्णन है, जब उसने अपना वो एक्सपीरियंस बताया आत्मा लोक में अपने आत्मिक ग्रुप के मेंबर्स के साथ उसकी क्या बातचीत रही, और अपने मार्गदर्शक को भी उसने एक स्थान पे कहा कि वो ये चाहता है कि उसका मार्गदर्शक एक जीवन में उसके साथ रोल प्ले करे, उसकी पत्नी बनकर एक एक रोल प्ले करे। अब आप समझ सकते हैं कि जो ऊंचे स्तर की आत्माएं हैं उनका किस तरह का रिश्ता होता है अपने मार्गदर्शक के साथ, कि वो ये भी चाह सकते हैं कि वो, क्योंकि वो खुद भी ऊंचे स्तर की है ना, तो एक उच्च स्तरीय आत्मा उनके साथ रोल प्ले कर सकती है। अब मैं उस बातचीत को आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। आत्मा लोक में तुम्हें क्या कहकर पुकारा जाता है? नेंथम। अच्छा नेंथम, ये बताओ कि अभी तुम अकेले हो या अपने आत्माओं के साथ हो? अपने दो बहुत पुराने साथियों के साथ हूँ। अच्छा, तुम्हारे साथियों के नाम क्या है? राहुल और सेन जी। और क्या तुम तीनों साथ साथ काम करते हो?
हाँ, हम तीनों ही मिलकर काम करते हैं। तो इस वक्त तुम क्या कर रहे हो? हम इस वक्त ये विचार कर रहे हैं कि हम अपने अगले जन्मों में एक दूसरे के साथ किस तरह का रोल प्ले करें कि एक दूसरे की सहायता कर सकें। अच्छा, अब मुझे ये बताओ कि तुम तीनों एक दूसरे के लिए क्या करते हो? अब आप इस बातचीत को ध्यान से सुन रहे होंगे तो आप समझ पाएंगे कि किस तरीके से एक ही समूह की आत्माएं एक दूसरे के जीवन में रोल प्ले करके एक दूसरे को उनके जो भी लेसन है वो सिखाने में मदद करती हैं, जो वो अपना टारगेट सेट करके आए हैं कि हमने धरती पर जाकर ये हासिल करना है, उस टारगेट तक ले जाने में उनकी सहायता करती हैं। तो ये सब किस तरीके से चल रहा है? मैं सेंजी को वो अपनी गलतियों के लिए क्षमा मांगे, इस चीज़ के महत्व को समझे, इस चीज़ को समझने में सहायता करता हूँ। और उसे इस बात की ज़रूरत है कि वो भूलोक पर बार बार माँ का रोल ना चुने। अब देखिए, यहीं से साबित होता है कि हम लोग कितने सारे लेसन सीखते हैं, कितने सारे अलग अलग लेसन हैं। यहाँ एक सोल दूसरी सोल को इस चीज़ के लिए तैयार कर रही है कि अगर तुम गलती करते हो तो माफ़ी मांगने में मत हिचकिचाओ, क्योंकि ये भी बहुत ज़रूरी है। तो एक रोल दूसरे साथी के जीवन में ऐसा रोल प्ले करने का प्लान कर रही है कि वो उसको माफ़ी मांगना भी सिखा सके। और माफ़ी मांगना तो अपने आप में बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि यही तो है जो हमारे कार्मिक जो अकाउंट है ना, उनकी जो जो एकदम कड़ी दर कड़ी कड़ी दर कड़ी जुड़ती चली जाती है, अगला जन्म अगला जन्म चलती चली जाती है। ये अगर माफ़ी का हुनर कोई आत्मा सीख लेती है ना, तो वो अपने कार्मिक अकाउंट्स को बड़ी आसानी से कट करती है, क्योंकि वो कड़ी दर कड़ी उसको खींचती नहीं है, वो फॉरवर्ड नहीं होता एक बर्थ से दूसरा बर्थ, वो वहीं की वहीं वो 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 जो गलती है वो वहीं की वहीं कटती है, वो अकाउंट छोटा सा रहता है, बड़ा नहीं होता। ब्याज दर ब्याज, ब्याज दर ब्याज, किसी का कर्जा बड़ा होता जाता है ना। इस तरीके से अगर कोई सोल माफी मांगना सीख लेती है तो उसका कार्मिक अकाउंट कड़ी दर कड़ी बड़ा नहीं होता। अब न्यूटन का अगला सवाल था, और वो तुम्हारी मदद किस तरह से करती है? वो संबंधों के ज्ञान के अभाव को पहचानने में मेरी मदद करती है। अब इस लाइन से एक मतलब निकल के आता है कि शायद ये उस सोल की एक वीकनेस रही होगी कि वो अब जिन आ, उसके जो फैमिली मेम्बर्स का रोल जो प्ले करने वाली आत्माएं हैं, उसके करीबी आत्माएं, ये उनके महत्व को उनको उनको ज़्यादा महत्व नहीं देती, उनको उनको फॉर ग्रांटेड लेती है। तो दो लोगों के संबंध जब आपस में होते हैं तो उसका बहुत एक एक महत्व होता है आपके फैमिली मेम्बर्स का रोल जो एक आप लोगों के साथ वो प्ले करते हैं। कई बार हम इन्हें फॉर ग्रांटेड लेते हैं और इनका कोई महत्व नहीं देते, तो शायद वो इस तरह की एक सोल रही होगी जो अपने जिन लोगों के साथ उसके गहरे कार्मिक अकाउंट है, जो उसके फैमिली मेम्बर का रोल प्ले करती है, उनको ज़्यादा उनके जो जो वो उनके लिए करती है उसको ज़्यादा महत्व नहीं देती, तो ये उसकी वीकनेस है। तो इस तरीके से कितने सारे लेसन हैं, कितने सारे अलग अलग तरह की वीकनेस होती है हम लोगों के अंदर, जिनको ठीक करने के लिए हम इस धरती पर बार बार बर्थ लेते हैं। अब अगला सवाल था, अच्छा सेंजी तुम्हारी किस तरह से मदद करती है, इसका कोई एग्जाम्पल दो। देखिए, मैं जापान में एक सैनिक का रोल प्ले कर चुका हूँ और तब वो मेरी पत्नी हुआ करती थी। और फिर वो थोड़ा सा ना असहज हो गया और थोड़ा रुका और फिर उसने बोला, राहुल सेंजी का जोड़ीदार बनना पसंद करता है और इसकी वजह से मैं अक्सर अकेला रह जाता हूँ। अब क्योंकि ये तीन आत्माएं हैं ना जो ज़्यादातर एक दूसरे के साथ रोल प्ले करती है, तो स्वाभाविक रूप से अगर एक आत्मा दूसरी आत्मा का पार्टनर बनना स्वीकार कर रही है तो दूसरा तो व्यक्ति अकेला रहेगा ही। अच्छा, तुम और राहुल, तुम दोनों एक दूसरे की मदद कैसे करते हो? मैं उसको धैर्य रखने में उसकी मदद करता हूँ और वो भी मेरी मदद करता है, सामाजिक जीवन से बचने की जो मेरी प्रवृत्ति है उसमें मेरी मदद करता है। और जब जब तुम इस धरती पर जन्म लेते हो तब क्या तुम दो पुरुष और एक महिला इसी तरीके से जन्म लेते हो? नहीं, हम इसमें बदलाव भी कर सकते हैं, लेकिन यही हमारे लिए ज़्यादा सुविधाजनक होता है। लेकिन तुम तीनों ही ज़्यादातर एक दूसरे के साथ रोल क्यों प्ले करते हो? तुम्हारे जो बाकी के आत्मिक ग्रुप के मेंबर्स हैं उनके साथ ज़्यादा काम क्यों नहीं करते हो? इसलिए क्योंकि वो लोग हमसे थोड़ा आगे बढ़ गए हैं। तुम्हारा कोई अपना मार्गदर्शक भी तो होगा? हाँ, वो है, आइडिस है। लगता है तुम अपने मार्गदर्शक का बहुत सम्मान करते हो, अच्छे से बातचीत भी करते हो तुम उसके साथ। हाँ, मैं कर सकता हूँ। ऐसी बात नहीं है, हमारा एक दूसरे के साथ कभी-कभी असहमति भी हो जाती है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, उसने कहा कि कभी-कभी वो अपने मार्गदर्शक के साथ असहमत भी हो जाता है। अब वही वाली बात आ गई, क्योंकि अब रोल चेंज हो रहे हैं ना, क्योंकि मार्गदर्शक, क्योंकि जो वो आत्मा भी चौथे स्तर की है, वो भी कोई निचले स्तर की आत्मा नहीं है, वो भी चौथे स्तर की आत्मा है। तो उसका मार्गदर्शक के साथ रोल अब ऐसा हो गया है जैसे दो सहकर्मियों का रोल होता है। तो कभी-कभी वो अपने मार्गदर्शक के साथ असहमत भी हो जाता है। निचले स्तर की आत्मा ऐसी नहीं होती, उसका जो रोल होता है अपने मार्गदर्शक के साथ वो यस सर वाला होता है, जैसा टीचर ने हुक्म दिया वैसा मुझे करना है। लेकिन जब आत्मा ऊंचे स्तर पर पहुंच जाती है तो वो अपने मार्गदर्शक के साथ किसी बात को लेकर असहमत भी हो सकती है। अच्छा, तुम्हारा किस मुद्दे को लेकर संघर्ष हो जाता है अपने मार्गदर्शक से? ऐसा कौन सा वैचारिक मतभेद होता है तुम दोनों के बीच में? इस पर उसका जवाब था, उसने भूलोक पर ज्यादा जन्म नहीं लिए हैं और मैं चाहता हूं कि वो भूलोक पर एक बार मेरे साथ जन्म ले।
तो क्या तुम्हारा और आइडिस का, आइडिस उसके मार्गदर्शक का नाम है, तो क्या तुम्हारा और आइडिस का जो मानसिक संबंध है वो कुछ इस तरह का है कि मार्गदर्शक के रूप में तुम उसका जो जो प्रशिक्षण देने का जो उसका तरीका है उसके बारे में सब कुछ जानते हो? अब स्वाभाविक बात है ना, यहाँ पर वो अपने ही मार्गदर्शक को सलाह दे रहा है कि उसे उसी के साथ एक बर्थ लेना चाहिए। तो इस पर डॉक्टर न्यूटन का सवाल है कि तो मतलब ये एक तरह से अपने टीचर को ही गाइड करने जैसा हो गया ना। हाँ, हमारा रिश्ता ऐसा है कि मैं उससे सवाल कर सकता हूँ, अपनी जिज्ञासा व्यक्त कर सकता हूँ। आइडिस मुझे सिर्फ वही बातें बताती है जो उसके विचार में मेरे अनुभव से कोई मतलब रखती हैं। अच्छा, एक बात बताओ, ये मार्गदर्शक क्या अपने विचारों को छुपा सकते हैं ताकि कोई उनके मन की हर बात ना जान सके? अब इस बात पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि अभी तक सब कुछ पारदर्शी है आत्मालोक में, यही बताया गया ना। लेकिन जब आत्माएं थोड़े उच्च स्तरीय हो जाती हैं तो वो कुछ विचार, पारदर्शिता अभी भी है, पारदर्शिता समाप्त नहीं हुई है, लेकिन जो ऊंचे स्तर की आत्माएं हैं, जो आप उन्हें बहुत प्योर सोल्स कह सकते हैं, जिनकी ऊर्जा बेहद सकारात्मक रहती होगी, क्योंकि वो मार्गदर्शक स्तर की आत्माओं की बात हो रही है यहाँ पर, उनके लिए यहाँ पर ये बात कही जा रही है कि हाँ, बड़ी उम्र की आत्माएं इसमें प्रवीण होती हैं, यानी अपने विचारों को छुपाने में, जिन विचारों को वो चाहती हैं कि ना जाने उनके स्टूडेंट, वो उन्हें छुपा पाती हैं। लेकिन ये बहुत ऊंचे स्तर की आत्माओं की खूबी है। जो निचले स्तर की आत्माएं हैं वो पारदर्शी हैं, वो नहीं छुपा पाती हैं, वो इस कला में पारंगत नहीं होती हैं। हाँ, बड़ी उम्र की आत्माएं इसमें पारंगत होती हैं, लेकिन वो कौन सी बातें छुपाती हैं? यहाँ पे ये बात ध्यान देने की है। यहाँ पर अगली लाइन में ये चीज़ क्लियर होती है कि जिन्हें हमें जानने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि वो बातें हमें भ्रमित कर सकती हैं। अब बड़ी आयु की, मतलब जो उच्च स्तरीय सोल है, वो अगर कोई बात अपने स्टूडेंट से छुपा रही हैं तो वो वही छुपा रही हैं जो अभी उनके जानने योग्य नहीं है, जो अभी वो नहीं समझ पाएंगे। ज़्यादा समझेंगे तो उल्टा भ्रमित ही होंगे, कोई ज़रूरत नहीं है समझने की उन्हें। सिर्फ वही विचार है अपने जो वो अपने स्टूडेंट से छुपाती हैं। अब यहाँ पर एक लाइन और है, ये प्रश्न भी बड़ा महत्वपूर्ण है कि क्योंकि ये डॉक्टर न्यूटन के साथ अक्सर हुआ है, बहुत सारे स्त्री पुरुष जो इस रिग्रेशन से गुजरते थे वो ये कहते थे कि उनके जो मार्गदर्शक हैं वो उनके सभी सवालों के एक साफ सुथरा निश्चित उत्तर नहीं देते हैं।
तो वो ऐसा क्यों करते हैं? इसका आंसर है हाँ, आपने सही कहा। सवाल के पीछे की इच्छा क्या है, ये जानना बहुत ज़रूरी होता है। सवाल और कब और क्यों पूछा गया है। जो जानकारी हमारे लिए हितकर अभी नहीं है, जो हमें अव्यवस्थित कर सकती है, तो वो उसका निश्चित उत्तर नहीं देते। आईडिस के पढ़ाने के तरीकों को साइड में कर दिया जाए, अब तुम्हें उसके व्यक्तित्व का ऐसा कौन सा बात है जो तुम्हें ज़्यादा पसंद आती है? मेरी तो बस एक ही इच्छा है कि वो मेरे साथ धरती पर एक पुनर्जन्म ले। अच्छा, यानी कि तुम उसके साथ जन्म लेना चाहते हो? हाँ, मैंने उससे कहा। मैंने कहा कि हमारे संबंध और भी बेहतर बन सकते हैं अगर वो भूलोक पर किसी एक जन्म में मेरी पत्नी का रोल प्ले करे। और इस पर आईडिस की यानी उसके मार्गदर्शक की क्या राय होती है? वो हंसने लगे और उसने कहा, मैं इस पर तभी विचार करूंगी जब तुम ये बात साबित कर सको कि इससे कोई फायदा होगा। अब ये तो हम लोग जानते ही हैं कि जितनी ऊंचे स्तर की आत्माएं होती हैं वो फिर जल्दी बर्थ नहीं लेती हैं धरती पर, क्योंकि उन्हें कोई लाभ नहीं होता धरती पर बर्थ लेने का। तुम आईडीज के साथ कब से जुड़े हो? तब तब जो उसने जवाब दिया उससे ये बात पता चली कि ये जो तीनों ही आत्माएं हैं, ये तीनों आत्माएं राहुल सेन जी और नैनथम, ये तीनों आत्माएं ये आईडीज के हवाले तब की गई थी, आईडीज उनकी मार्गदर्शक बनी थी, वो तब बनी थी जब इन्होंने तीसरे स्तर पर पैर रखा था और अभी ये तीसरे स्तर के आखिरी पायदान पर हैं, चौथे स्तर के करीब। इसी विषय को मैं अगली कड़ी में कंटिन्यू करूंगी।
अगर आप मैनी लाइफ मैनी मास्टर्स और सेम सोल मैनी बॉडीज़ की सीरीज़ सुनना चाहते हैं तो कृपया मेरे second channel path of happiness पर एक बार ज़रूर विज़िट कीजिए, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में Amazon का लिंक प्रदान किया गया है। अगर आप उस लिंक के माध्यम से कुछ भी परचेज़ करते हैं तो आप बिना कोई धनराशि खर्चे भी इस चैनल को सहयोग दे सकते हैं और इस ज्ञान के प्रसार में सहयोगी बन सकते हैं, जिसकी इस चैनल को बहुत आवश्यकता है।
आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें।
वैसे तो ये बात।